नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर से। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर, जिनकी रणनीतियां कभी विफल साबित नहीं होती हैं, लेकिन गुजरात विधानसभा चुनाव से पहले प्रशांत किशोर को लेकर खबरों का आना यह बताता है कि क्या गुजरात विधानसभा चुनाव को जितवाने में आम आदमी पार्टी की मदद करेंगे प्रशांत किशोर, और प्रशांत किशोर क्यों विपक्षी पार्टियों पर ज्यादा जोर दे रहे हैं। प्रशांत किशोर इस बात को भलीभांति समझ रहे हैं कि मोदी सरकार ने सत्ता में आने के बाद मनमानी करनी शुरू कर दी है। आज तमाम सरकारी एजेंसियां जिस तरह का काम कर रही हैं, आज तमाम सरकारी एजेंसियां जिस तरह से आ, आ, रोल अदा कर रही हैं, वो कि, किसी भी लिहाज से ठीक नहीं है। सरकारी एजेंसियां जो छानबीन कर रही हैं कि क्या केवल वो विपक्ष के लिए है, क्या केवल विपक्ष से ही सवाल जवाब होते नजर आएंगे। देखिए, सीधे तौर पर आज जो हालात बने हैं वो कहीं ना कहीं ये बता रहे हैं कि प्रशांत किशोर भी चाहते हैं कि आम आदमी पार्टी जैसी पार्टी कम से कम मजबूती के साथ जरूर खड़ी होती नजर आए, क्योंकि आम आदमी पार्टी से अब बीजेपी को डर लगने लगा है। बीजेपी इस बात को समझ रही है कि आम आदमी पार्टी का विस्तार उनके लिए खतरा है। देखिए, गुजरात विधानसभा चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी कई मुद्दों पर बात कर रही है, जिनमें महंगाई, बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य, ऐसे तमाम मुद्दे हैं। यंगस्टर जो युवा हैं आजकल के, उन युवाओं को आगे लेकर चल रही है और बीजेपी धर्म, समुदाय, जाति, इसकी राजनीति करती है। गुजरात से कुछ खबरें निकलकर सामने आई। एक खबर यह है कि गुजरात की जनता बीजेपी को पसंद नहीं कर रही है, क्योंकि गुजरात में अभी तक हमने देखा है कि कोई विकास नहीं हुआ है, कोई काम नहीं हुआ है। जो काम करना चाहिए था वो तो नहीं हो पाया, केवल जाति और समुदाय की लड़ाई बीजेपी लड़ती नजर आ रही है। तो यहाँ पर यह देखना होगा, गुजरात का जो चुनाव है वो पीएम मोदी अपने चेहरे पर लड़ते हैं, और अगर लड़ेंगे उसके बावजूद गुजरात में उनकी हार होगी बीजेपी की, तो क्या ये पीएम मोदी के लिए या मोदी सरकार के लिए बहुत बड़ी किरकिरी होगी। लेकिन ऐसे में प्रशांत किशोर को लेकर जो खबरें आ रही हैं कि वो उतर सकते हैं और बड़ी भूमिका गुजरात में निभा सकते हैं, तो इसका मतलब है कि जरूर कुछ बड़ा खेला गुजरात में हो सकता है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।